हेलो फ्रेंड्स, Vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग NCERT POLITY का ये सेकंड चैप्टर क्लास सिक्स की क्लास सिक्स की पॉलिटी का ये सेकंड चैप्टर है, इसको हम लोग आज की वीडियो में पढ़ेंगे और देखेंगे कि इसमें क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। और इस चैप्टर का नाम है विविधता एवं भेदभाव। ठीक है, इससे संबंधित सारी चीज़ें इसमें हैं। तो आगे देखते हैं क्या-क्या चीज़ें इसमें हैं। तो यहाँ पे देखिए, स्टार्टिंग में यहाँ से करते हैं। अगर आप संक्षेप में ही निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान दें तो यह भी अंदाज़ा लगाया जा जाएगा कि भारत कितनी विविधताओं वाला देश है। संसार में आठ मुख्य धर्म हैं। ठीक है, संसार में कितने मुख्य धर्म हैं? आठ मुख्य धर्म हैं। भारत में उन आठों धर्मों के अनुयायी यानी मानने वाले रहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए विविधता कितनी है। यहाँ सोलह सौ से ज़्यादा भाषाएं बोली जाती हैं, सोलह सौ से ज़्यादा, ठीक है, बोली जाती हैं जो लोगों की मातृभाषाएं हैं। यहाँ सौ से भी अधिक ज़्यादा तरह के नृत्य किए जाते हैं। ठीक, यह विविधता हमेशा खुश होने का कारण नहीं बनती। हम उन लोगों के साथ सुरक्षित एवं आश्वस्त महसूस करते हैं जो हमारी तरह दिखते हैं, बात करते हैं, कपड़े पहनते हैं और हमारी तरह सोचते हैं। कभी-कभी जब हम ऐसे लोगों से मिलते हैं जो हमसे बहुत भिन्न होते हैं तो हमें वे बहुत अजीब और अपरिचित लग सकते हैं। कई बार हम समझ ही नहीं पाते या जान ही नहीं पाते कि वे हमसे अलग क्यों हैं। लोग अपने से अलग दिखने वालों के बारे में खास तरह की राय बना लेते हैं। ठीक है, तो इसमें काफ़ी अच्छे तरीके से चीज़ों को बताया गया। इसमें देखिए अभी इस चैप्टर में आपको दलित, मुसलमान और जो हमारी प्रस्तावना है उससे संबंधित यहाँ पे कई चीज़ें आपको मिलेंगी। मुसलमानों से संबंधित भी है और अमीरी गरीबी से है, शहरी और ग्रामीण से संबंधित यहाँ पे जो विविधता है उसके बारे में यहाँ पर काफ़ी चीज़ें बताई गई। भीमराव अंबेडकर के बारे में भी काफ़ी चीज़ें यहाँ पे समझाई गई। ठीक है, आगे देखते हैं। यहाँ लिखा है पहले पूर्वग्रह, देखिए इसको पढ़ेंगे नहीं तो ये नहीं समझ में आएगा। ठीक है, तो पूर्वग्रह क्या होता है? उन कथनों को देखिए जो आपसे आपको ग्रामीण एवं शहरी लोगों के बारे में सही लगे। जिन कथनों से आप सहमत हैं उन पर निशान लगाइए। क्या आपके दिमाग में ग्रामीण एवं शहरी लोगों को लेकर किसी भी प्रकार के पूर्वाग्रह है? मतलब पहले से ही आपने धारणा बना ली हो जो। ठीक है, अब ग्रामीण लोगों के बारे में इसमें से आपको क्या लगता है? आप लोग खुद ही सोच के सोचिए कि क्या क्या चीज़ें इसमें सही हैं। आधे से ज़्यादा भारतीय गाँव में रहते हैं। गाँव के लोग अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल इस्तेमाल करना पसंद नहीं करते हैं। फसल की बुआई और कटाई के समय परिवार के लोग खेतों में बारह से चौदह घंटों तक काम करते हैं। ग्रामीण लोग काम की तलाश में शहरों की ओर स्थानांतरण करने को बाध्य होते हैं। शहरी लोगों के बारे में, शहरी जीवन बड़ा आसान होता है। ठीक है, गांव के लोग अक्सर ये सोचते हैं। ठीक है, यहाँ के लोग बिगड़े हुए और आलसी होते हैं, ये भी ये भी होता है, लोग काफ़ी सोचते हैं। अभी इसके बारे में ही इधर बताया गया है। शहरी जीवन बड़ा आसान होता है, यहाँ के लोग बड़े बिगड़े और आलसी होते हैं। शहरों में लोग अपने परिवार के सदस्यों के साथ बहुत कम समय बिताते हैं। शहरी लोग केवल पैसों की चिंता करते हैं, लोगों की नहीं। शहरों में रहना बहुत महंगा पड़ता है। लोगों की कमाई का एक बहुत बड़ा हिस्सा किराए और आने जाने के खर्च में हो जाता है। तो इनमें से आपको क्या-क्या बातें सही लगती हैं, अब यहाँ पे देखिए इसके बारे में कहा गया है।
इनमें से कुछ कथन ग्रामीण लोगों के अज्ञानी की, इसमें से कुछ कथन ग्रामीण लोगों को अज्ञानी की तरह देखते हैं, मतलब इसमें से कई कथन ऐसे हैं जो लोगों के द्वारा, शहरी लोगों द्वारा ऐसे देखे जाते हैं जैसे ग्रामीण सभी अज्ञानी होते हैं, जबकि शहर में रहने वाले लोगों को आलसी एवं सिर्फ पैसे के सरोकार रखने वालों की तरह देखते हैं। जब हम किसी के बारे में पहले से कोई राय बना लेते हैं और उसे अपने दिमाग में बिठा लेते हैं तो वह पूर्वाग्रह का रूप ले लेती है। ज़्यादातर यह राय नकारात्मक होती है, ठीक है। तो इसमें यही कहा गया है कि चीज़ों को पहले से धारणा ना बनाएं, ठीक है, थोड़ा सा वहाँ पे जाके या उनका रहन सहन देख के उसको पहले समझने की कोशिश करें। तो देखिए आगे क्या दिया है, ठीक है, जैसा कि कथनों में दिया गया, लोगों को आलसी या कंजूस मानना भी पूर्वाग्रह है, मतलब शहरी लोग आलसी व कंजूस होते हैं, ये इसमें कहा गया था, ठीक है। जब हम यह सोचने लगते हैं कि किसी काम को करने का कोई एक तरीका ही सबको अच्छा और सही है, तो हम अक्सर दूसरों की इज्जत नहीं कर पाते जो उसी काम को दूसरी तरह से करना पसंद करते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम यह सोचें कि अंग्रेजी सबसे अच्छी भाषा है और दूसरी भाषाएं महत्वपूर्ण नहीं है, तो हम अन्य भाषाओं को बहुत नकारात्मक रूप से देखेंगे। परिणाम स्वरूप हम उन लोगों की शायद इज्जत ही नहीं कर पाएंगे जो अंग्रेजी के अलावा अन्य भाषाएं बोलते हैं, और यह अक्सर देखा भी जाता है। हम कई चीज़ों के बारे में पूर्वाग्रही हो सकते हैं। लोगों के धार्मिक विश्वास, उनकी चमड़ी का रंग, जिस क्षेत्र से वे आते हैं, जिस तरह से वे बोलते हैं, जैसे कपड़े वे पहनते हैं इत्यादि। तो ये सब चीज़ें हम लोगों को अपने नॉर्मल लाइफ में भी देखने को मिलती है कि लोगों के धार्मिक जो विश्वास होते हैं उनके बारे में भी पूर्वाग्रह हम लोग बना लेते हैं कि दूसरे धर्म के बारे में कि वो ऐसे हैं वैसे हैं, जबकि अगर नॉर्मली देखें तो ऐसा कुछ नहीं होता जब तक उनको जान ना लें, ठीक है। उनकी चमड़ी काला गोरा, ठीक है, इसके ऊपर भी बहुत कुछ देखते हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता है। सोचने का सिर्फ एक नज़रिया है, सिर्फ नज़रिया है, ठीक है। सही सच में मुझे ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ यहाँ पे बनावटी बोल रहा हूँ, ये रियल में है कि ऐसा नहीं है कि कोई मतलब किसी की चमड़ी काली है तो वो दोस्त बनाने के लायक नहीं। काफ़ी लोगों को मैंने ऐसा देखा है कि अगर थोड़ा सा ब्लैक है तो उसको मतलब उसको उतनी वैल्यू नहीं मिलती है किसी भी जगह पे, ठीक है। ठीक है, जिस क्षेत्र से बात है, गरीब अमीर का भी बहुत फर्क पड़ता है, कपड़ों का बहुत फर्क पड़ता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं। अक्सर दूसरों के बारे में बनाए गए हमारे पूर्वाग्रह इतने पक्के होते हैं कि हम उनसे दोस्ती नहीं करना चाहते हैं। बिल्कुल सही, वही बात जो अभी हमने यहाँ पे कही कि हम उनसे दोस्ती ही नहीं करना चाहते। मतलब अगर देखा कि गरीब है तो हम उससे दोस्ती नहीं कर रहे हैं, ठीक है, या फिर हिंदू मुस्लिम कर लेते हैं, या अब वर्तमान समय में तो ऐसा नहीं है कि चाहे कोई भी जाति हो, सभी एक साथ बैठ के स्कूलों में आप आज भी देख लीजिए, जितने भी लोग हैं कॉलेजों में देख लीजिए, सभी लोग साथ में बैठ के खाना खाते हैं, एक दूसरे के में खाते हैं, ठीक है, चाहे वो ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र कुछ भी हो, आपस में बैठ के सब लोग साथ में खाना भी खाते हैं, सब कुछ सब कुछ सही रहता है। लेकिन जैसे ही वो वहाँ से हटते हैं तो अगर उनको गांव के परिवेश में देखें तो अभी भी बहुत ज़्यादा ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर है। लड़के और लड़की में भेदभाव, ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है। लड़के और लड़की में भेदभाव हालांकि अब काफ़ी कम हो गया, काफ़ी हद तक, लेकिन गाँव में भी अभी थोड़ा बहुत है। लेकिन गांव में भी मैंने जो देखा है, अपने आसपास के जो गांव हैं उनमें देखा है, तो अब बहुत कम रह गया है, ऐसा नहीं है, है लेकिन कम है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, समाज में लड़के और लड़कियों के कई तरह के भेदभाव किया जाता है। हम सभी इस भेदभाव से परिचित हैं। एक लड़का या लड़की होने का क्या अर्थ होता है? आप में से कई लोग कहेंगे हम लड़के या लड़की की तरह जन्म लेते हैं, या तो ऐसे होता है, इसमें सोचने वाली क्या बात है, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे देखिए लड़के और लड़कियों के बारे में भी बहुत अच्छे से आ-, आगे समझाया गया। पहले ये, ये चीज़ देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है, विकलांगता से संबंधित है, ठीक है। मैं लंगड़ाता हूँ, मेरी बोलती बोली लड़खड़ाती है, इसके अलावा और भी बहुत कुछ। म, कभी मैं उदास हो जाता हूँ तो कभी दुखी, लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं, या नई बात नहीं है, अगर तुम मेरी जगह होते तो क्या करते, ठीक है। ये सब यहाँ पे लोग बने हुए हैं, ठीक है। ये पैरों से विकलांग है, ठीक है। ये देखिए विकलांगता यहाँ पे दिखाई गई है, ठीक है। इसके बारे में लिखा, ऊपर के चित्रों में जो बच्चे हैं उन्हें पहले विकलांग कहा जाता था। इस शब्द को बदलकर आज उसके स्थान पर जो इस शब्द प्रयोग किए जाते हैं वो हैं खास ज़रूरत वाले बच्चे, ठीक है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, या फिर अब तो दिव्यांग शब्द भी इसके लिए यूज किया गया है। उनके बारे में लोगों के पूर्वाग्रह को यहाँ बड़े अक्षरों में दिया गया, साथ ही वे उनकी भावनाएं और विचार भी दिए गए हैं, ठीक है। अब इसको देखिए, अगर हम इस कथन को लें कि वे रोते नहीं, तो आप देखेंगे कि यह गुण आमतौर पर लड़कों, ठीक है, यहाँ पर देखिए बहुत अच्छे से लड़के और लड़कियों के बारे में धारणाएं बताई गई हैं कि कैसी बना दी गई हैं। ऐसा जन्म से ऐसा कुछ नहीं था, लोगों ने कह कह के उस चीज़ को बना दिया है। अगर हम इस कथन को लें कि वे रोते नहीं, तो आप देखेंगे कि यह गुण आमतौर पर लड़कों या पुरुषों के साथ जोड़ा जाता है। बचपन में जब लड़कों को गिर जाने पर चोट लग जाती है तो माता-पिता एवं परिवार के अन्य सदस्य अक्सर यह कहकर चुप कराते हैं कि रो मत, तुम तो लड़के हो, लड़के बहादुर होते हैं, रोते नहीं। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं वे यह विश्वास करने लगते हैं कि लड़के रोते नहीं हैं। तो ये पूर्वाग्रह के अनुसार ही ऐसा होता है, ठीक है। लोगों को बचपन से ही वही चीज़ें सिखा दी जाती हैं, तो धीमे धीमे मन में बस जाता है कि लड़के रोते नहीं हैं। यहाँ तक कि अगर किसी लड़के को रोना आए भी तो वह अपने आप को रोक लेता है। लड़का यह मानता है कि रोना कमजोरी की निशानी है। हालांकि लड़कों और लड़कियों दोनों का कभी-कभी रोने का मन करता है, खासकर जब उन्हें गुस्सा आए या दर्द हो। लेकिन बड़े होने तक लड़के सीख जाते हैं या अपने को सिखा लेते हैं कि रोना नहीं है। अगर एक बड़ा लड़का रोए तो उसे लगता है कि दूसरे उसे चिढ़ाएंगे या उसका मजाक बनाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, इसलिए वह दूसरों के सामने रोने से अपने आप को रोक लेते हैं। हम लगातार यह सुनते रहते हैं कि लड़के ऐसे होते हैं और लड़कियां ऐसी होती हैं। समाज की इन मान्यताओं को हम बिना सोचे समझे मान लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ये हमारे आस पड़ोस में चलती रहती हैं। हम विश्वास कर लेते हैं कि जैसा हमारा व्यवहार उसके अनुसार ही होना चाहिए। हम सभी लड़के और लड़कियों को उसकी, उसी की छवि के अनुरूप देखना चाहते हैं। अब रूढ़िबद्ध धारणाएं बनाएं, बनाना, जब हम सभी लोगों को एक ही छवि में बांध देते हैं या उनके बारे में पक्की धारणा बना देते हैं तो उसे रूढ़िबद्ध धारणा कहते हैं। कई बार हम किसी खास देश, धर्म, लिंग के होने के कारण किसी को कंजूस, अपराधी या बेवकूफ़ ठहराते हैं।
ठहराते हैं। ऐसा दरअसल उनके बारे में मन में एक पक्की धारणा बना लेने के कारण होता है। हर देश, धर्म आदि में हमें कंजूस, अपराधी, बेवकूफ़ लोग मिल ही जाते हैं। सिर्फ इसलिए कि कुछ लोग उस समूह में वैसे हैं। पूरे समूह के बारे में ऐसी राय बनाना वाजिब नहीं है। <clears throat> इस प्रकार की धारणाएं हमें प्रत्येक इंसान को एक अनोखे और अलग व्यक्ति की तरह देखने से रोकती रोक देती है। हम नहीं देख पाते कि उस व्यक्ति के अपने कुछ खास गुण और क्षमताएं हैं जो दूसरों से अलग हैं। ठीक है, तो ये काफ़ी बड़ी बीमारी, रूढ़िबद्ध धारणाएं बड़ी संख्या में लोगों को एक ही प्रकार के खांचे में जड़ देती है। जैसे माना जाता था कि हवाई जहाज उड़ाने का काम लड़कियां नहीं कर सकती हैं। इन धारणाओं को, ठीक है, इन धारणाओं को का असर हम सब पर पड़ता है। कई बार ये धारणा हमें ऐसे काम करने से रोकती है जिनको करने की काबिलियत शायद हम में हो। ये तो हवाई जहाज उड़ाने का तो मान लो बहुत बड़ी बात है, ठीक है, नॉर्मल चीज़ें। अभी अभी आठ दस साल पहले तक भी हम लोग ये सुनते रहे हैं कि लड़कियां पुलिस में जॉब, मतलब उनको प्रेफर नहीं करते थे कि पुलिस में जॉब करें, या लेखपाल की जो वैकेंसी आती है यूपी में अभी आने वाली उम्मीद आ तो तीन साल से रही है, ठीक है, उसमें भी अब तो वीडियो की परीक्षा होती है या कोई भी परीक्षा होती है, लड़कियां सब में देती हैं और काफ़ी उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेती हैं। लेकिन अभी से आठ से आठ दस साल पहले तक पुलिस है या वीडियो की परीक्षा है या लेखपाल की परीक्षा है, इनमें सब में लड़कियों के लिए मतलब बहुत, मैंने खुद भी सुना है कि नहीं पुलिस की जॉब लड़कियों के लिए ठीक नहीं है, काफ़ी कुछ ऐसा सुना है। तो ये सब चीज़ें सिर्फ धारणाएं बना ली, जबकि अब ज़माना थोड़ा सा बदल गया है, तो अब सब चीज़ें धीमे धीमे सही हो रही हैं। असमानता एवं भेदभाव, अब भेदभाव के बारे में यहाँ पे देखिए। भेदभाव तब होता है जब लोग पूर्वाग्रहों या रूढ़िबद्ध धारणाओं के आधार पर व्यवहार करते हैं। अगर आप लोगों को नीचा दिखाने के लिए कुछ करते हैं, अगर आप उन्हें कुछ गतिविधियों में भाग लेने से रोकते हैं, किसी खास खोज नौकरी को करने से रोकते हैं या किसी मोहल्ले में रहने नहीं देते हैं, एक ही कुएं या हैंडपंप से पानी नहीं लेने देते और दूसरों द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे कप या गिलास में चाय नहीं पीने देते, तो इसका मतलब है कि आप उनके साथ भेदभाव कर रहे हैं। भेदभाव कई कारणों से होता है, ठीक है। आपने याद करें कि पिछले पाठ में समीर एक और समीर दो एक दूसरे से बहुत भिन्न थे। उदाहरण के लिए उनका धर्म अलग था या विविधता का एक पहलू है, पर यह भेदभाव का कारण भी बन सकता है। ऐसा तब होता है जब लोग अपने से भिन्न प्रथाओं और रिवाजों को निम्न कोटि का मानने लगते हैं। मतलब एक धर्म दूसरे धर्म को अपने से नीचा समझने लगता है, तब ये स्थिति ऐसी आती है। अब यहाँ पे देखिए मुसलमानों के बारे में एक चीज़ कही गई है, तो यहाँ पर मुसलमानों के बारे में है, उनके बारे में भी यहाँ पे देख लेते हैं। कुछ मुसलमानों के बारे में यह आम रूढ़िबद्ध धारणा है कि वे लड़कियों को पढ़ाने में रुचि नहीं लेते, इसलिए उन्हें स्कूल नहीं भेजते, जबकि अध्ययन यह दिखा रहे हैं कि मुसलमानों की गरीबी इसका एक महत्वपूर्ण कारण है। गरीबी की वजह से ही वे लड़कियों को स्कूल नहीं भेज पाते या स्कूल से जल्दी निकाल लेते हैं। जहाँ पर भी गरीबों तक शिक्षा पहुँचाने के प्रयास किए गए हैं, वहाँ मुस्लिम समुदाय के लोगों ने अपनी लड़कियों को स्कूल भेजने में रुचि दिखाई है। उदाहरण के तौर पर केरल में स्कूल प्राय घर के पास है, सरकारी बस की सुविधा बहुत अच्छी है, जिससे ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षकों को स्कूल पहुँचने में मदद मिलती है।
उनमें से 60% से ज़्यादा महिला शिक्षक हैं। इन सभी कारकों ने बहुत सारे गरीब परिवार के बच्चों को स्कूल जाने में मदद की, जिससे मुसलमान लड़कियां भी शामिल हैं। ठीक है, तो दूसरे राज्यों में जहां ऐसे प्रयास नहीं किए गए वहां गरीब बच्चों के स्कूल जाने में मुश्किल आती है, चाहे वे मुसलमान हो, जनजाति हो या अनुसूचित जाति के हों। जाहिर है कि मुसलमान लड़कियों की स्कूल से गैर हाजिरी के कारण धर्म नहीं गरीबी है। ठीक है, तो यहाँ पर मुसलमानों के बारे में भी ये बताया गया है। अब देखिए यहाँ पर लिखा था समीर दो गरीब विविधता का पहलू नहीं है, ये क्या है यहाँ पर, ठीक है, हाँ समीर दो गरीब विविधता का पहलू नहीं कि गरीबी, यहाँ पे विविधता का पहलू नहीं, या तो असमानता है। बहुत लोगों के पास अपने खाने खाने कपड़े और घर की मूल जरूरतों को पूरा करने के लिए साधन और पैसे नहीं होते हैं। इस कारण दफ्तरों, अस्पतालों, स्कूल आदि में उनका साथ भेदभाव किया जाता है। ये तो चलते ही आया है। ठीक है, अब यहाँ पे ये दलित वाला ये है, इसको देख लेते हैं थोड़ा सा, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट लग रहा है, थोड़ा सा जानना जरूरी है। दलित वह शब्द है जो नीची कही जाने वाली जात के लोग लोग अपनी पहचान के रूप में इस्तेमाल करते हैं। वे इस शब्द को अछूत से ज़्यादा पसंद करते हैं। ठीक है, दलित का मतलब है जिन्हें दबाया गया, कुचला गया। दलितों के अनुसार यह शब्द दर्शाता है कि कैसे सामाजिक पूर्वाग्रहों और भेदभाव ने दलित लोगों को दबा कर रखा। सरकार ऐसे लोगों को अनुसूचित जाति के वर्ग में रखती है। ठीक है, भेदभाव का सामना करने पर। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे देखिए भीमराव अंबेडकर के बारे में दिया गया और इनसे क्वेश्चन भी आते रहते हैं, तो इसको इसके बाद देखेंगे। पहले भेदभाव का सामना करने पर अपनी आजीविका चलाने के लिए लोग अलग अलग तरह के काम करते हैं, जैसे पढ़ाना, बर्तन बनाना, मछली पकड़ना, बढ़ईगिरी, खेती में बुनाई इत्यादि। लेकिन कुछ कामों को दूसरों के मुकाबले अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। सफाई करना, कपड़े धोना, बाल काटना, कचरा उठाना जैसे कामों को समाज में कम महत्व का माना जाता है। इसलिए जो लोग इन कामों को करते हैं उनको गंदा और अपवित्र माना जाता है। यह जाति व्यवस्था का एक बड़ा ही महत्वपूर्ण पहलू है। जाति व्यवस्था में लोगों के समूहों समूहों को एक सीढ़ी की तरह सीढ़ी के रूप में रखा गया है, जिसमें एक जात दूसरी जाति के ऊपर या नीचे थी। जिन्होंने अपने आप को इस सीढ़ी में सबसे ऊपर रखा उन्होंने अपने को ऊंची जाति का और उत्कृष्ट कहा। जिन समूहों को इस सीढ़ी के तले तले में रखा गया उनको अछूत और अयोग्य कहा गया। जात प्रथा के इस नियम प्रथा के नियम एकदम निश्चित थे। इन अछूतों को दिए गए काम के अलावा और कोई काम करने की इजाज़त नहीं थी। उदाहरण के लिए कुछ समूहों को सिर्फ कचरा साफ करने और मरे हुए जानवरों को गांव से हटाने की इजाज़त थी। उन्हें ऊंची जाति के लोगों के घर में घुसने, गांव के कुएं से पानी लेने और यहाँ तक कि उनके मंदिर में घुसने की भी इजाज़त नहीं थी। उनके बच्चे दूसरी जात के बच्चों के साथ स्कूल में नहीं बैठ सकते थे। इस तरह ऊंची जात के लोगों को जो अधिकार हासिल था उस, उससे उन्होंने तथाकथित अछूतों को वंचित रखा। ठीक है, अब भीमराव अंबेडकर के बारे में यहाँ पे देख लेते हैं। इससे संबंधित क्वेश्चन भी आए हैं। ठीक है, काफ़ी एसएससी सीजीएल जो आपकी परीक्षा होती है, कंबाइंड ग्रेजुएशन लेवल, ठीक है, इसमें एक क्वेश्चन आया था कि उनकी जन्म और मृत्यु कब हुई थी। तो यही आपका 1891 इनकी जन्म हुआ था और 1956, ठीक है, 1851 में जन्म हुआ था, 1956 में उनका देह, देहांत हुआ था, ठीक है। को भारतीय संविधान के पिता एवं दलितों के सबसे बड़े नेता के रूप में जाना जाता है। डॉक्टर अंबेडकर ने दलित समुदाय के अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी थी। उनका महार जाति में, तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि जो डॉक्टर अंबेडकर थे वो किस जाति से थे, ठीक है। उनका महार जाति में जन्म हुआ था जो अछूत मानी जाती थी। महार लोग गरीब होते थे, उनके पास जमीन नहीं थी और उनके बच्चों को वहीं काम करना पड़ता था जो वे खुद करते थे। उन्हें गांव के बाहर रहना पड़ता था और गांव के अंदर आने की इजाज़त नहीं थी। अंबेडकर अपनी जाति के पहले व्यक्ति थे जिन्होंने अपने कॉलेज की पढ़ाई पूरी की और वकील बनने के लिए इंग्लैंड गए। उन्होंने दलितों को अपने बच्चों को स्कूल कॉलेज भेजने के लिए प्रोत्साहित किया। दलितों ने से अलग तरह की सरकारी नौकरी करने को कहा ताकि वे जाति व्यवस्था से बाहर निकल पाएँ। दलितों के मंदिर में प्रवेश के लिए जो कई प्रयास किए जा रहे थे उनका अंबेडकर ने नेतृत्व किया। उन्हें ऐसे धर्म की तलाश थी जो सबको समान निगाह से देखे। जीवन में आगे चलकर उन्होंने धर्म परिवर्तन करके बौद्ध धर्म को अपनाया। उनका मानना था कि दलितों को जाति प्रथा के खिलाफ अवश्य लड़ना चाहिए और ऐसा समाज बनाने की तरफ काम करना चाहिए जिसमें सबकी इज्जत हो, ना कि कुछ ही लोगों की, ठीक है। तो ये इनके बारे में था। <clears throat> अब यहाँ पे देखिए, भारत के एक महान नेता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जाति व्यवस्था पर आधारित भेदभाव के अपने अनुभवों के बारे में लिखा। यह अनुभव उनके 1901 में हुआ था जब वह केवल 9 साल के थे। वे महाराष्ट्र में थे तो 9 साल के थे तब की ये कहानी है, सुन लीजिए थोड़ा सा। कोरे गांव में अपने भाइयों के साथ पिता से मिलने गए। बड़ी देर हमने इंतजार किया पर कोई नहीं आया। एक घंटा बीत गया तो स्टेशन मास्टर पूछने आ गए। उन्होंने हमसे हमारे टिकट मांगे जो हमने दिखा दिए। उन्होंने पूछा कि हम वहाँ क्यों रुके हुए थे। हमने बताया कि हमें कोरेगांव जाना था और हम पिताजी या उनके नौकर के आने का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन दोनों में से कोई भी नहीं पहुंच पाया था और हमें पता नहीं था कि गोरेगांव कैसे पहुंचते। हमने बहुत अच्छे कपड़े पहन रखे थे। हमारे कपड़े और बोली से कोई भी यह अंदाज़ा नहीं लगा सकता था कि हम अछूतों के बच्चे थे। निश्चय ही स्टेशन मास्टर को यह लगा कि हम ब्राह्मण बच्चे हैं और वे हमारी मुश्किल को देखकर बड़े परेशान हुए, जैसा कि हिंदुओं में होता ही है। स्टेशन मास्टर ने हमसे पूछा कि हम कौन हैं। बिना एक पल भी सोचे मेरे मुंह से निकल गया कि हम महार हैं। बम्बई प्रांत में महार समुदाय को अछूत माना जाता है। उन्होंने एकदम से धक्का लगा, वे भौचक्के रह गए। उनके चेहरे पर अचानक परिवर्तन हुआ। हमने देख लिया कि एक अजीब सी घृणा की भावना उन पर हावी हो गई थी। उन्होंने जैसे ही मेरा जवाब सुना वे अपने कमरे में वापस चले गए और हम वहीं के वहीं खड़े रह गए। पंद्रह बीस मिनट बीत गए, सूरज बिल्कुल छिप सा गया। पिताजी आए नहीं थे और ना ही उनका नौकर, और अब स्टेशन मास्टर भी हमें छोड़कर चले गए। हम काफ़ी घबराए हुए थे। यात्रा के शुरू में जो खुशी और उत्साह की भावना थी उसकी जगह अब अत्यधिक उदासी ने ले ली थी। आधे घंटे के बाद स्टेशन मास्टर लौटकर आया और पूछा कि हम क्या करने की सोच रहे हैं। हमने कहा कि अगर हमें किराए पर एक बैलगाड़ी मिल जाती तो हम कोरेगांव जा सकते थे। अगर कोरेगांव ज़्यादा दूर नहीं हो तो हम फ़ौरन निकलना चाहते थे। वहाँ किराए पर कई बैलगाड़ियाँ चल रही थी, लेकिन मैंने स्टेशन मास्टर को जो जवाब दिया था कि हम महार हैं, उस, उसका उसको सबको पता चल गया था। कोई भी गाड़ीवान अछूत वर्ग की सवारी को ले जाकर अपने आप को गंदा और नीचा नहीं बनाना चाहता था। हम दुगना किराया देने को तैयार थे, पर हमें एहसास हुआ कि बात पैसे से नहीं बन सकती। स्टेशन मास्टर जो हमारे लिए गाड़ीवानों से तोलमोल कर रहे थे चुपचाप हो गए, समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें। ठीक है, तो ये बी आर अंबेडकर की राइटिंग एंड स्पीचेज खंड बारह संपादन वसंत मून, ये इनका यहाँ पे दिया गया है। तो ये पूरी यहाँ पे इनकी घटना थी। समानता के लिए संघर्ष, अब ये यहाँ पर ये संघर्ष के बारे में यहाँ पे चीज़ों को बताया गया है। ब्रिटिश शासन से आज़ादी पाने के लिए जो संघर्ष किया गया था उसमें समानता के व्यवहार के लिए किया गया संघर्ष भी शामिल है। दलितों, औरतों, जनजाति लोगों और किसानों ने अपने जीवन में जिस गैर बराबरी का अनुभव किया उसके खिलाफ उन्होंने लड़ाई लड़ी, जैसा कि हम पहले भी बात कर चुके हैं। ठीक है कि बहुत सारे दलितों ने संगठित होकर मंदिर में प्रवेश पाने के लिए संघर्ष किया। महिलाओं ने मांग की कि जैसे पुरुषों के पास शिक्षा का अधिकार है वैसे ही उनके पास भी होना चाहिए। किसानों और दलितों ने अपने आप को जमींदारों और उनकी ऊंची ब्याज की दर से छुटकारा दिलाने के लिए भी संघर्ष किया। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत जब आज़ाद हुआ और एक राष्ट्र बना तो हमारे नेताओं ने समाज में व्याप्त कई तरह के असमानताओं पर विचार किया। संविधान को लिखने वाले लोग भी इस बात से अवगत थे कि हमारे समाज में कैसे भेदभाव किया जाता है और लोगों को उनके खिलाफ किस तरह संघर्ष किया है। कई नेता इन लड़ा लड़ाइयों के हिस्सा थे, जैसे डॉक्टर अंबेडकर। इसलिए नेताओं ने संविधान में ऐसी दृष्टि और लक्ष्य रखा जिससे भारत में सभी लोगों को बराबर माना जाए। समानता को एक अहम मूल्य की तरह माना गया है जो कि हम सभी को एक भारतीय के रूप में जोड़ती है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए अस्पृश्यता मतलब छुआछूत को अपराध की तरह देखा जाता है और इसे कानूनी रूप से खत्म कर दिया गया है। लोग अपनी पसंद का काम चुनने के लिए बिल्कुल आज़ाद है। नौकरियां सभी लोगों के लिए खुली हुई हैं। मतलब वर्तमान में ये सब चीज़ें खत्म की जा रही हैं धीमे धीमे। ठीक है, हालांकि हमारे समाज संविधान में इन विचारों पर जोर दिया गया है, पर यह पाठ उसी बात को उठाता है कि असमानता आज भी मौजूद है। समानता वह मूल्य जिसके लिए हमें निरंतर संघर्ष करते रहना होगा। भारतीयों के लिए समानता का मूल्य वास्तविक जीवन का हिस्सा बने, सच्चाई बने, इसके लिए लोगों के संघर्ष, उनके आंदोलन और सरकार द्वारा उठाए जाने वाले कदम बहुत जरूरी हैं। ठीक है, अब ये सब चीज़ें तो इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो ये प्रस्तावना है उसका पेज है, इसको पढ़े। ये क्यों यहाँ पर है, उद्देशिका ये लिखा है, हम भारत के लोग भारत को एक प्रभु संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मा आत्मार्पित करते हैं। ठीक है, तो इसमें भी एक तरीके से मतलब एक चीज यहाँ पे समझाया गया है कि पंथ निरपेक्ष समाजवादी, मतलब एक तरीके से यहाँ पे भेदभाव को दूर करने के लिए भी यहाँ पर बातें कही गई हैं, ठीक है। एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता, तो यही सब चीज़ें इसमें कही गई हैं, ठीक है। तो ये चैप्टर जो था आपका ये कंप्लीट हो गया। यहाँ पे देखिए लिखा है संविधान का पहला पृष्ठ है जिसमें स्पष्ट कहा गया कि सभी भारतीयों को समान प्रतिष्ठा और समान अवसर प्राप्त हों, ठीक है। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया है। इसमें कई लोगों को ये लगा होगा कि इसमें कुछ भी खास नहीं था, लेकिन मेरे हिसाब से ये इंपॉर्टेंट चैप्टर था, ठीक है। लेकिन जो नेक्स्ट चैप्टर है, क्योंकि कुछ लोग जैसे टीचिंग की तैयारी कर रहे हैं, तो टीचिंग की तैयारी के लिए उनको जैसे, जैसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बन सके तो ऐसी चीज़ें चाहिए, तो वो वैसी चीज़ों के लिए जो आपका नेक्स्ट चैप्टर है आपका सरकार से संबंधित है, ठीक है। तो उसमें आपको काफ़ी चीज़ें उसमें मिल जाएंगी, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।